T V actress Sumona Chakravarti the Kapil Sharma show में भूरी के किरदार से दर्शकों का खूब मनोरंजन करती नजर आती हैं। सुमोना आए दिन अपनी खूबसूरत तस्वीरें अपने फैंस के साथ शेयर करती हैं, लेकिन एक समय ऐसा था जब भूरी के एक वीडियो ने लोगों के होश उड़ा दिए थे। इस वीडियो में एक्ट्रेस सिगरेट के कश लगाती नजर आई थी। उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ था और sumona chakravarti को उस वक्त सबसे ज्यादा ट्रोल किया गया था जब उनका the kapil sharma show के सेट पर सिगरेट पीने का वीडियो सामने आया था। सिगरेट पीते हुए एक्ट्रेस की तस्वीरों ने खूब सुर्खियां बटोरी थी, जिसके बाद सुमोना ने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके बताया था कि कैसे उन्होंने सिगरेट से अब दूरी बना ली है और अब वो किस तरह की जिंदगी जी रही हैं। सुमोना ने इंस्टाग्राम पर लिखा था, I quit, did you, और नो smoking का एक पोस्टर शेयर किया था और इस लत से छुटकारा पाने की कहानी भी सुनाई थी। सुमोना ने लिखा था, दो साल पहले एक बेहद खास दोस्त के जन्मदिन पर मैंने स्मोक करना छोड़ दिया। मैंने ये फैसला अचानक और एकदम से लिया। मैंने इसके लिए कोई निकोटिन पैच, वेप या किसी दूसरी चीज़ की मदद नहीं ली। सुमोना ने आगे लिखा था, इसके बाद से मैंने सिगरेट को छुआ तक नहीं। क्या ये मुश्किल था? हाँ, ये बहुत मुश्किल था। अब मेरा शरीर भी smoking को रिजेक्ट करता है। अब मैं उस कमरे में खड़ी नहीं रह सकती जहां कोई स्मोक कर रहा है। सुमोना ने लिखा था, जैसे कि जॉन ग्रीन ने कहा है, किसी चीज़ को छोड़ना बेहद मुश्किल होता है जब तक आप इसे छोड़ ना दें, और इसके बाद ये दुनिया की सबसे आसान काम बन जाता है। सुमोना ने आखिर में लिखा, मैं ये सब इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि एक कलाकार होना मेरी ज़िंदगी का अहम हिस्सा है। लोग हमें फॉलो करते हैं, प्यार करते हैं, पसंद करते हैं, तारीफ़ें करते हैं, आलोचना करते हैं। उम्मीद है मेरा ये पोस्ट लोगों को प्रेरणा देने का काम करेगी। Well, the Kapil Sharma show ने सुमोना को हर घर में नई पहचान दिलाई है। शो में कपिल से उनकी नोक-झोंक दर्शकों को खूब पसंद आती है। साथ ही कई फिल्मों और टीवी सीरियल्स में भी sumona chakravarti ने काम किया है।
वहाँ छोड़ू ना भाई, मैं आपके नीचे छोड़ दूँ, वहाँ छोड़ दूँ। ये तो आपको बॉम्बे में नहीं रहना चाहिए, पता है पोल्यूशन
जी भाई, मुस्टैच किसका? किरण अभी गए, अंदर आ रहे, डायमंड लेने गए। बोलो ना, डायमंड डायमंड वो आ, उसको चाहिए ना वो लड़की को।
पेमेंट कहाँ पर
रूपम।